दोस्तों यहाँ पर अगर बात करें Realme 7 की, जिसका प्राइस है पंद्रह हजार रुपए, उसमें हमारे पास है MediaTek Helio G95 processor. और यहाँ पर Redmi Note 9 Pro जिसका प्राइस तेरह या चौदह हजार है, क्योंकि वो चेंज होता रहता है सेल के हिसाब से। तो गाइज वहां पर उसमें प्रोसेसर में मिल जाएगा Qualcomm Snapdragon 720G। Note 9 Pro Max में भी यही प्रोसेसर है। और यहाँ पर Realme 7 Pro जिसका प्राइस बीस हजार है, उसमें भी हमारे पास है Qualcomm Snapdragon 720G। तो आज हम इन दोनों प्रोसेसर्स में डिफरेंस आपको करके बताएंगे कि कौन से स्पेसिफिकेशंस के लिए आपको कौन से स्मार्टफोन के लिए जाना चाहिए इन प्रोसेसर्स के अकॉर्डिंग। Qualcomm Snapdragon 720G साथ में MediaTek Helio G95, दोनों में डिफरेंस करके आपको बता दूंगा दो से तीन मिनट की video में। तो यहाँ पर स्टार्ट करते हैं हमारी video को। दोस्तों यहाँ पर मैं आपको क्लियर कर दूं, अगर आप गेमिंग के लिए लेना चाहते हो तो आपको जाना चाहिए MediaTek Helio G95 के लिए। वहां पर आपको बेटर गेमिंग का एक्सपीरियंस मिलेगा, जो आपकी परफॉर्मेंस भी रहेगी वो भी ज्यादा अच्छी रहेगी as compare to Snapdragon 720G। यहीं पर गाइज अगर आप बात करोगे रैम स्पीड की, वो भी ज्यादा अच्छी रहेगी MediaTek Helio G95 में। और अगर यहां पर मैं Snapdragon 720G की बात करूं, वहां पर आपको गाइज बेटर बैटरी परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएगी, अच्छी बैटरी ऑप्टिमाइजेशन होगी, आपकी बैटरी भी सेव होगी, वहां पर बैटरी की जो हेल्थ रहेगी वो ज्यादा टाइम अच्छी मेंटेन आप कर पाओगे Snapdragon 720G में। और यहीं पर गाइज इसके बाद जो सीपीयू परफॉर्मेंस भी है ना, वो कुछ ज्यादा बेटर है Qualcomm Snapdragon 720G में as compare to MediaTek Helio G95। चार से पांच परसेंट अच्छी सीपीयू परफॉर्मेंस आपको मिल जाएगी Snapdragon 720G में। बाकी गाइज अगर बाकी जो डिफरेंस है इसमें इतना ज्यादा कुछ डिफरेंस नहीं है। अगर जैसे बेंचमार्क स्कोर्स की भी यहाँ पे बात करें, जो तो हमारे पास गीकबेंच स्कोर्स हैं सिंगल कोर में भी मल्टी कोर में भी, वो ज्यादा अच्छे रहेंगे Qualcomm Snapdragon 720G में अगर हम कंपेयर करेंगे MediaTek Helio G95 के साथ। बाकी अगर ओवरऑल बेंचमार्क स्कोर्स की बात करें, एंटूटू स्कोर वो ज्यादा अच्छा आया है हमारे पास MediaTek Helio G95 में अगर Qualcomm Snapdragon 720G से कंपेयर करेंगे। तो यहां पर गाइस देखिए कुछ पॉइंट्स में पांच दस परसेंट ज्यादा परफॉर्मेंस अच्छी मिल रही है हमें MediaTek Helio G95 में, कुछ पॉइंट्स में अच्छी मिल रही है Qualcomm Snapdragon 720G में। तो यहां पर आप कैसे चूज करोगे, देखिए सबसे पहले तो आपका बजट डिसाइड करेगा। आप अगर डिफरेंस तो पांच सौ हजार का है जैसे 9 प्रो में और Realme 7 में, वहां पर तो आप बाकी फीचर्स भी चेक करोगे। सिर्फ यहां पर आजकल पता क्या सोचते हैं यार, Qualcomm Snapdragon processor ना बहुत अच्छा है, मींस उसका ना जो नेम है वही मार्केट में बहुत अच्छा बना हुआ है यहाँ पर स्मार्टफोन्स में। क्योंकि आज से लगभग दो साल पहले जो हमारे पास मीडियाटेक प्रोसेसर्स थे ना, वहां पर हीटिंग का बहुत इश्यू आ रहा था, लेकिन आज ऐसे कुछ नहीं है। इस टाइम की बात करें तो अच्छा कंपटीशन है दोनों प्रोसेसर्स में, आप कंपेयर भी कर सकते हो ऑनलाइन जाकर, आप गूगल पर भी चेक करोगे, यूट्यूब पर भी, आपको वहां पर सब कुछ मालूम हो जाएगा। बाकी अगर आपको कोई भी डाउट रहेगा इस video के रिलेटेड या इन प्रोसेसर्स के रिलेटेड और किसी भी स्मार्टफोन के रिलेटेड, आप नीचे कमेंट कर देना, आपका डाउट जरूर क्लियर किया जाएगा। तो यहां पर गाइस चैनल को आप कर देना सब्सक्राइब और वीडियो को शेयर। मिलते हैं नेक्स्ट video में, आपका दिन शुभ हो।